ओम शांति। हम सभी बहुत पवित्र आत्माएँ, पूज्य आत्माएँ हैं। हमारा काम विश्व का कल्याण करना है। हम विश्व कल्याणकारी हैं। भक्ति में भी हमारे पूज्य स्वरूप द्वारा, हमारी मूर्तियों के द्वारा भक्तों को दुआएँ मिलती रही, कुछ ना कुछ उनका कल्याण होता रहा। इस समय तो हम अपने शिव बाबा के साथ हैं। हमारे अंदर विश्व कल्याण करने की शक्ति है, हमारी दुआओं में दम है, हमारे बोल में शक्तियाँ हैं। जो जितने योगयुक्त हैं, जो जितने पवित्र हैं, जो जितने आत्माभिमानी और आत्मिक दृष्टि वाले हैं, स्वमानधारी हैं, उनके बोल में, उनकी दुआओं में उतनी ही ज़्यादा शक्ति होती है। तो हम दूसरों को सुख देने के लिए, दूसरों का कल्याण करने के लिए, दूसरों के विघ्न हरने के लिए सबको दुआएँ देते चलें। दुआएँ देने से दुआएँ मिल तो स्वतः ही जाएगी, ये तो ऑटोमेटिक है। जो कुछ हम देते हैं वो रिटर्न होकर हमारे पास आता रहता है। फिर भी हम दूसरों को सुख देंगे, सहयोग देंगे, उनकी समस्याओं में उनको मदद करेंगे तो उनकी दुआओं के पात्र बन ही जाएँगे। परंतु हमें ये महसूस करना है कि हम साधारण आत्माएँ नहीं हैं, हम महान हैं जो पवित्र बन जाते हैं, जो भगवान से जुड़ गए, जिन्होंने उसको पा लिया, जिन्होंने उसको अपना बना लिया, जो उसकी छत्र छाया में रहने लगे, जो उसकी दुआओं में पलने लगे, वे बहुत महान हैं, पूजनीय हैं। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए, इस स्वमान को ख्याल में रखते हुए, इस ईश्वरीय नशे में रहते हुए हम सभी को दुआएँ देते चलें। एक बहुत अच्छा अभ्यास सभी करेंगे। मैं विश्व कल्याणकारी परम पूज्य आत्मा, परम पवित्र आत्मा हूँ और ग्लोब के ऊपर विराजमान हूँ। बड़ा ग्लोब निर्मित करेंगे, उसके ऊपर मैं हूँ और मेरे सामने भी विश्व का ग्लोब है, विश्व का गोला है। मेरे मस्तक से पवित्र किरणें, शक्तियों की किरणें निकलकर इस विश्व के गोले में समा रही हैं और सामने इमर्ज करेंगे। विश्व की करोड़ों आत्माएँ वहाँ उपस्थित हैं जो दुखों में हैं, चिंताओं में हैं, तनाव में हैं, परेशानियों में हैं।
सकाश देने के साथ साथ उन सभी को अब दुआएँ दे दें। कैसे दें? आप सभी सुखी हो जाएँ, आपका जीवन दुखों से मुक्त हो, आप निश्चिंत हो, तनाव रहित होकर इस जीवन का परम आनंद प्राप्त करें। ऐसी दुआएँ सबको देंगे तो हमारे वाइब्रेशंस के साथ ये दुआओं के वाइब्रेशंस भी जाएँगे और संसार की अनेक आत्माओं को राहत प्राप्त होंगी। सारा दिन भी चलते फिरते जो लोग हमारे संपर्क संबंध में आए, जिनसे हम बात भी करें, आप बड़े हैं, जैसे लौकिक में बड़े छोटों को, सास बहू को दुआएँ देती हैं, सुखी रहो, जीते रहो, चिरंजीवी भव। ऐसे ही जिनसे भी हम मिलें, कोई अशांत मिलता है तो उसको याद दिलाएँ, तुम आत्मा हो, शांत हो जाओ, शांति तो तुम्हारा स्वधर्म है। कोई दुखी मिलता है तो उसको दुआएँ दे दे, तुम सुखी रहो, सुखी हो जाओ। कोई परेशान है उसको दुआएँ दे दें, सदा खुश रहो। ये बातें तो बहुत छोटी हैं। इस तरह हम सभी को देते चलें, ये हमारी दुआएँ हमें भी बहुत सुख देंगी और दूसरों को भी उसी तरह के अनुभव कराएँगी। ये हमें विश्वास होना चाहिए। ये भगवान वाच है, वो हमें रोज कहता है, दुआएँ देते चलो, तुम पूर्वज हो, तुम्हारी शुभ भावनाएँ भी संसार का कल्याण करेंगी, तुम्हारी विश्व कल्याण की वृत्ति भी दूसरों का कल्याण करेंगी। तो आओ हम धुन लगाएँ पंद्रह दिन के लिए, हम सबको दुआएँ देंगे, ग्लोब को भी दुआएँ देंगे। ओम शांति।